Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हमारा नर्सरी जाना हुआ, सोचा था कुछ सीजनल प्लांट्स लेकर आएंगे, प्लांट शेयर करेंगे, उनके प्राइस आपसे शेयर करेंगे। और हमारे ज़्यादातर व्यूअर्स को जो Nursery Visit है वो बहुत पसंद आती है, तो सोचा था कि शेयर करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो सीजनल प्लांट्स थे वो काफ़ी कम थे और बहुत अच्छी कंडीशन में नहीं थे, और जो रोजेस थे उनमें भी बहुत अच्छी वैरायटी नहीं थी, कॉमन वैरायटी थी जो कि आप सभी के आसपास मिल ही जाते हैं। तो ये हमने सीजनल प्लांट्स अभी नहीं लिए, तो हमने जब पता किया तो उन्होंने बताया कि वो कुछ दिन में दोबारा से सीजनल प्लांट्स लाने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर सीजनल प्लांट्स सभी बिक चुके हैं। और जो दूसरे प्लांट्स थे वो सभी वो प्लांट्स थे जो विंटर में ग्रोथ नहीं करते हैं, तो उनको लेना बिल्कुल भी इस समय सही नहीं होता है। इस समय सभी नर्सरी जो होती हैं वो या तो सीजनल प्लांट से सजी हुई होती हैं या Chrysanthemum और डहेलिया से सजी हुई होती हैं ज़्यादातर, या जो विंटर प्लांट्स होते हैं। तो आप सोचेंगे कि आज हम वीडियो क्यों शेयर कर रहे हैं, तो हमें बहुत ही खूबसूरत Chrysanthemum वैरायटीज़ दिखी तो सोचा आपसे शेयर करते हैं, शायद आपको अच्छी लगे और प्राइस भी आपसे शेयर कर देंगे। तो ये कुछ वैरायटी हैं जो कि हमें भी इसमें से एक दो वैरायटी लेनी है, लेकिन हमने ली या नहीं ली ये आपको वीडियो में आगे पता चलेगा। तो ये जो वैरायटी है आप देख सकते हैं पर्पल कलर में है और कितनी ज़्यादा इसका बड़ा फ्लावर है। और ये जितने भी प्लांट्स हैं Chrysanthemum के बहुत बड़े प्लांट्स नहीं हैं, ये एक कटिंग से तैयार किए हुए प्लांट्स हैं। तो एक ही प्लांट इसको आप मिलेगा आपको, और फिर इसमें से बेबी प्लांट्स बनते जाते हैं, जो कि हमने एक पॉम पॉम येलो कलर की वैरायटी आपसे शेयर की थी लास्ट ईयर, बिल्कुल यहीं से ही लिया था वो प्लांट। तो उसी से ही देखिए कितने सारे जो हैं एक ही तरह के ये प्लांट्स हैं जो कटिंग से तैयार किए गए हैं, एक ही स्टेम है इसमें और उसी में ही ये कुछ फ्लावर्स आ रहे हैं। तो इसमें से कुछ वैरायटी हमारे पास पहले से ही है और ये जो वैरायटी है ये बहुत अच्छी लगी, जो कि ये भी डिफरेंट वैरायटी है एकदम। और ये वैरायटी हमने पिछले साल ली थी यहाँ सर यहाँ से ही, जो कि आपसे शेयर भी की थी, लास्ट ईयर ली थी। तो अपने यहाँ की फ्लावरिंग तो हम आपसे शेयर करेंगे ही। आज नर्सरी में जब आए हैं तो यहाँ पर कौन कौन सी वैरायटी हैं Chrysanthemum में ये आपसे शेयर कर देते हैं। और ये एक रेड कलर में है जो कि बहुत ही प्यारी थी और काफ़ी मधुमक्खियाँ यहाँ पर आ रही थी। एक इसमें पॉम पॉम में वाइट वैरायटी भी है। तो अभी दो या तीन दिन बाद दोबारा से नर्सरी जाना होगा, तो तब हम देखते हैं कि और वैरायटी हमें कौन सी मिल पाती हैं। तो ये जितनी भी वैरायटी थी सभी में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही थी, लेकिन वही है जब फ्लावरिंग हो रही हो तो वो प्लांट आपको कम लेना चाहिए, जिसमें कलियां ज़्यादा हों वो प्लांट्स लेने चाहिए। तो इस साल तो हमें इनके फ्लावर्स मिलेंगे नहीं क्योंकि ये सभी नर्सरी में ही खिल जाएंगे। तो नेक्स्ट ईयर देखते हैं कि हम इनसे कितने प्लांट्स बना पाते हैं कटिंग से।
और देखिए कितनी ज़्यादा मधुमक्खियाँ यहाँ पर आ रही हैं। तो अगर आप कुछ वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं तो आप Chrysanthemum ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी काफ़ी मधुमक्खियाँ आती हैं। ये है पॉम पॉम वैरायटी जो कि वाइट कलर में है और सबसे अच्छी वैरायटी इसमें ये मरून वाला जो बड़ा फ्लावर है और जो ये पर्पल एंड वाइट वाला जो ये बड़ा फ्लावर है, ये बहुत अच्छी वैरायटी है। तो फिलहाल यही वैरायटी थी क्योंकि ये लगातार सेल होती रहती हैं। और ये पिटूनिया की बहुत ज़्यादा यहाँ पे वैरायटी नहीं थी, वर्बीना भी इतना ज़्यादा नहीं था, दो तीन पौधे ही रखे हुए थे। और सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर नर्सरी में जो खूबसूरती बढ़ा रहा था वो एक तो Chrysanthemum यानी गुलदाउदी है और दूसरा ये डहेलिया है। तो डहेलिया के ये जो फ्लावर्स हैं, दोनों हाथों को आप एक साथ जोड़िए, इतना बड़ा ये एक फ्लावर था। और जो अभी आपने Chrysanthemum के प्लांट्स देखे वो सभी सिक्सटी रुपीज़ ईच हैं, यानी कि एक प्लांट आपको सिक्सटी रुपये रुपीज़ में मिलेगा। और अगर आपको थोड़ा सा आता है थोड़ा बार्गेनिंग करना तो आप और भी इसमें टेन रुपीज़ कम भी करा सकते हैं। तो इस, इस हिसाब से आपको ये पचास से साठ रुपये में आसानी से एक प्लांट गुलदाउदी का यानी Chrysanthemum का मिल जाएगा। डहेलिया का जो पौधा था ये सेवेंटी रुपीज़ ईच बताया था, ये भी आपको फिफ्टी टू सिक्सटी रुपीज़ में मिल जाएगा जिस भी नर्सरी में जाते हैं। तो पिटूनिया बहुत ज़्यादा नहीं है, एक दो प्लांट से पिटूनिया हमें लेना था इस बार। तो फिलहाल नर्सरी में यही सीजनल प्लांट्स थे जो कि आपको पिटूनिया, वर्बीना और डायंथस ये सभी आपको twenty two thirty rupees each मिल जाएंगे, यानी बीस तीस रुपए के एक पौधे आपको सीजनल प्लांट्स के मिल जाएंगे। और Chrysanthemum आपको पचास से साठ रुपये में या चालीस रुपये में भी कहीं कहीं पर मिल जाता है। और जो डहेलिया है वो भी आपको चालीस से लेकर साठ रुपये तक आसानी से मिल जाएगा। तो प्राइस शेयर करना इसलिए भी ज़रूरी होता है जिससे आपको थोड़ा आइडिया रहे। आज स्पेशली नर्सरी के लिए नहीं आए थे, लेकिन जब नर्सरी के सामने से जा रहे थे तो सोचा आपसे शेयर कर देते हैं, क्योंकि मार्केट में थोड़ा काम था। और ये जो गुलदाउदी है ये हमें लेनी थी, लेकिन ये प्लांट्स ज़्यादा बड़े थे और ये फ्लावर्स मार्केट में टूट जाते, तो सोचा जब दूसरे सीजनल प्लांट्स लेकर जाएंगे तभी इनको भी लेकर जाएंगे दो तीन दिन बाद, तब आपसे भी पूरी वीडियो शेयर करेंगे। और कल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आएगी जो आप ज़रूर देखिएगा। तब तक के लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर बताइए, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिए। Thank you.